कि अधिया और फॉल उप्स की जो क्यों लिए वीडियो सोगी वो नहीं चैनल पर आएगा उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आज के जो मारे फॉल उपस वह क्यों का डिस्क्राइब टाइम वें यू नीड़ तु सर्च दा इंफरमेशन उस ताइम के बारे में पताइए जब आपको इंफरमेशन सर्च करने की जुरूरत ही है सब्टमबर टुसमबर 2022 का टॉपिक है गाइस वन बैवन सभी एक्स्प्लें करेंगे फर्स्ट कोस्टन इस हाओ केन पीपल सच फर इंफरमेशन लोग कैसे इंफरमेशन को सर्च कर सकते हैं आज ज चीज के लैप टॉप एंड स्मार्टफोन के थुरू इंडिविडियल्स केन इसली क्लेक्ट इंफरमेशन ऑन गूगल एप इन जस्ट वन क्लिक लोग आजकल इसली इंफरमेशन क्लेक्ट कर सकते हैं गूगल एप पर एक ही सिंगल क्लिक में मोरोवर इसके लावा लाइब् सेप्स की खास करके लिए सेगंड कोश्टन पर मूव करते हैं वर्ट इंफरमेशन कैन पीपल गेट फ्रम टेलिविजन क्या इंफरमेशन लोग टेलिविजन से ले सकते हैं आंसर इस नो डाउट कोई शक नहीं है टेलिविजन इस एक बहुत अच्छा सोर्साइंट इंटर करती है बहुत सारी इंफरमेशन ले सकते हैं स्टेडी के लेटर बहुत सारी एजुकेशनल चैनल से और जो अडल्स में क्लेक्ट इंफरमेशन अबाउट सुराउंडिंग्स वाया न्यूस चैनल जो अडल्स है वह भी इंफरमेशन ले सकते हैं अपने आस पास की न्यूस के थूरू next move करते हैं third question पर do you think libraries are still important in digital age क्या आपको लगता है जो libraries से अभी भी महत्पूरने digital age में answer is yes definitely हाँ चरूर libraries are really paramount for the society जो libraries से बहुत महत्पूरने समाज के लिए avid readers usually utilize their most of time in library जो avid readers आम तोर पर पर बहुत सारा समय libraries में spend करते हैं apart from this इसके लावा reading from books in libraries is more peaceful and reliable source instead of studying through other digital methods जो books से पढ़ना है libraries में ज्यादा एक शांत पूर्वक और जो एक ब्रू से योग source है as compared to जो और sources होते हैं digital sources हैं पढ़ने के लिए next move करते हैं last question पर before moving on that question guys मेरा special speaking PDF भी available आप बाइ कर सकते हो last question is does the development of the internet have any impact on some disadvantaged people क्या जो development internet की उसका कोई impact है पर बाव है कुछ जो disadvantage लोगों पर answer is yes of course हाँ जूर internet is not less than any miracle for under privileged people internet कहीं कहीं भी किसी चमतकार से कम नहीं है जो ग्रीब लोगों के लिए as it provides free of cost knowledge or information to them वह उन्हें free की knowledge या information provide करता है furthermore it is the best platform for these individual to show their talent in front of world इसके लवा यह best platform है उन इन लोगों के लिए अपना talent को show करने के लिए दुनिया के सामने हैंस दे में earn name and fame easily और as a result यह वह easily अपना name and fame earn कर सकते हैं thank you so much guys for watching this video don't forget to like share and subscribe guys my online and offline classes are also available just contact on given number as well as you can message me on instagram also you guys can buy my special speaking pdf or just whatsapp me on given number thank you